गाइस बात करने वाले हैं Redmi 9 Power device के बारे में, क्योंकि इसके लिए फाइनली इंडिया में MIUI 14 का जो अपडेट है ना वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। अभी मेरे पास में Redmi 9 Power जो डिवाइस है ना वो तो अवेलेबल नहीं है, अनऑर्डर डिवाइस है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन से आप लोगों को MIUI 14 update के अंदर फीचर है ना वो देखने को मिले हैं Redmi 9 Power device के अंदर। तो कंप्लीट इस वीडियो को देखना, वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना है। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं अपडेट के बारे में। सो MIUI 14.0.2.0 का जो अपडेट है ना वो रिलीज किया गया है और वही मैं आप लोगों से बात करूं अपडेट की टोटल साइज के बारे में, सो 640 MB की आप लोगों को अपडेट की टोटल साइज मिल जाती है। और यहाँ पर ये IN मतलब कि इंडिया के लिए जो अपडेट है ना वो यहाँ पर रिलीज किया गया है और अपडेट की जो साइज है ना वहाँ पर नॉर्मल साइज है वो आप लोगों को मिलती है, क्योंकि बाकी की जितने भी जो डिवाइस है ना उनके लिए अपडेट है वो रिलीज किया जा रहा है, उनके लिए आपको अपडेट की साइज है वहां पर कम से कम देखने को मिलती है जीबी के अंदर। जैसे कि यहाँ पर कुछ डिवाइस है उनके लिए अपडेट है ना वो रिलीज किया गया है, तो अपडेट की साइज है वो आपको मिलती है 3.2 GB, 3.6 GB, 4.0 GB GB. तो इसके लिए अपडेट की साइज है ना वो इतनी कम कैसे मिलती है, काफी यूजर के यहाँ पर ये कमेंट आ रहे हैं। तो बता दूं इस अपडेट के अंदर आपको ओनली MIUI 14 का जो अपडेट है ना वो देखने को मिलता है। एंड्रॉइड 13 का अपडेट है वो Xiaomi की तरफ से रिलीज नहीं किया गया है। तो ये तो हम लोगों को पहले से पता था, क्योंकि दो एंड्रॉइड के अपडेट है ना वहां पर आने होते हैं Redmi 9 Power device के अंदर, जो कि ऑलरेडी मिल चुके हैं Android 11 और Android 12 update. अभी Android 13 का जो अपडेट है वो नहीं मिलेगा, ओनली MIUI 14 का अपडेट है वो रिलीज किया गया है। और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी थी अपने यहाँ पर यूट्यूब चैनल के अंदर और बहुत सारी वीडियो के अंदर। तो इस अपडेट के अंदर आप लोगों को मिलती है फर्स्ट सबसे बड़ी और सबसे फर्स्ट चीज है ना वो ये है कि अप्रैल 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का जो अपडेट है ना वहां पर Xiaomi की तरफ से ऐड किया गया है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया गया है अप्रैल 2023 Android security patch level update. अभी बात कर लेते हैं इस अपडेट के अंदर कौन कौन से चेंजेस है ना वहां पर किए गए हैं Xiaomi की तरफ से। तो सेटिंग एप्लीकेशन है उसको मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पर आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे सेटिंग का जो पेज है ना वो आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है। ये जितने भी आप लोगों को यहाँ पर जो आइकन देखने को मिलते हैं उनको यहाँ पर चेंज किया गया है। तो अगर आप लोग इनको कंपेयर करोगे ना MIUI 13 update से, तभी आप लोगों को चेंजेस हैं वो यहाँ पर समझ में आएंगे। और सेकंड जो नई चीज है उसको ऐड किया गया है, जैसे कि ये password and security, safety and emergency, privacy protection, battery apps, additional सेटिंग, ये जितने भी जो टेक्स्ट है ना जो कि आपको सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर मिलते हैं, इन सभी को यहाँ पर चेंज किया गया है। तो बेसिकली फॉन्ट है वहाँ पर नया प्रोवाइड किया गया है Xiaomi की तरफ से। और पहले यहाँ पर एक ऑप्शन है ना वो मिलता था स्पेशल फीचर, जिसके अंदर हम लोगों को साइड बार और फ्लोटिंग विंडो और यहाँ पर रैम एक्सटेंशन के कुछ फीचर है ना वहाँ पर मिला करते थे, तो उसको रिमूव नहीं किया गया है। एडिशनल सेटिंग है ना उसके अंदर यहाँ पर मूव कर दिया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे स्पेशल फीचर की आपको एक नई कैटेगरी है वो मिल चुकी है। इसके अंदर आपको फर्स्ट मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन है ना वो मिलता है, जिसके अंदर आप लोग देख पा रहे होंगे नया तरीका का जो लेआउट है ना वहाँ पर ऐड किया गया है Xiaomi की तरफ से। तो ये यहाँ पर काफी नई बात है। तो ये आप लोगों को मेमोरी एक्सटेंशन का नया वाला जो लेआउट है ना वो देखने को मिलता है। और अभी बात कर लेते हैं फ्लोटिंग विंडो है उसके अंदर कुछ चेंजेस हैं वहाँ पर किए गए हैं या फिर नहीं। तो साइड बार है उसको मैंने ओपन कर लिया है, तो एक बार देखते हैं कुछ चेंजेस हैं वहां पर किए हैं या फिर नहीं। तो गाइज मैंने Telegram को यहाँ पर ओपन कर लिया है और आप लोग यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे होंगे सेम जैसा आप लोगों को पुराना वाला लेआउट है ना वो देखने को मिलता था, तो वही लेआउट है वो आपको MIUI 14 update के अंदर मिलते हैं। तो वीडियो टूल बॉक्स है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यूट्यूब को मैंने यहाँ पर इसके अंदर ऐड करके रखा है, तो यूट्यूब को ओपन करके एक बार वीडियो टूल बॉक्स है उसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर गाइज आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको वीडियो टूल बॉक्स है वो सेम देखने को मिलता है, जैसा जो लेआउट है वो आपको पहले मिलता था सेम उसी तरीके का जो लेआउट है ना वहाँ पर Xiaomi की तरफ से अभी भी यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो यार एक तो MIUI 14 का इतना बड़ा अपडेट आया है और इतने कुछ बड़े चेंजेस है ना वहाँ पर एक भी नोटिस नहीं हो रहा है सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। बस पुराने वाले जो फीचर है ना उनको इधर उधर कर दिया गया है, बाकी कोई नया फीचर है वो ऐड नहीं किया गया है। और गाइज यहाँ पर आपको सुपर फोल्डर का जो ऑप्शन है ना वो मिल जाता है। तो ये एक्स्ट्रा लार्ज साइज है और ये डबल एक्स्ट्रा लार्ज साइज है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको टोटल सेवन एप्लीकेशन मिलती है, थ्री सिक्स सेवन, और यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन मिलती है बाकी की। यहाँ पर आपको तीन एप्लीकेशन और यहाँ पर अंदर की तरफ आने के बाद में और भी काफी सारी एप्लीकेशन मिलती है। तो वन क्लिक के अंदर आप लोग यहाँ पर इन सभी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। और यहाँ पर यही आप लोगों को इसका एक बड़ा एडवांटेज है ना वो देखने को मिलता है। बाकी यही सुपर फोल्डर का कुछ नए फीचर थे जो कि मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। फोन काफी सही तरीके से वर्क कर रहा है, उसके अंदर आपको कोई किसी भी तरीके की जो प्रॉब्लम है वो नहीं मिलेगी। बहुत सारे हमारे यूजर हैं जिन्होंने यहाँ पर अपडेट है उसको अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर लिया है, तो उनको कोई प्रॉब्लम है ना वो फेस नहीं कर रही है, नहीं करनी पड़ रही है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, अगर आपको ये सभी MIUI 14 के लेटेस्ट फीचर और इस अपडेट को एंजॉय करना है तो आप लोग इस अपडेट है उसको जरूर से यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो। कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है वो आपको इस अपडेट के अंदर नहीं मिलती है। और अभी बात कर लेते हैं हम लोग अपडेट के बारे में, क्योंकि काफ़ी लोग है ना वहाँ पर पूछेंगे कि जो अपडेट है वो हम लोगों को यहाँ पर क्यों देखने को नहीं मिला है। तो गाइज ये जो अपडेट है वो अब यहाँ पर पायलट यूजर है उनके लिए रिलीज किया गया है। सभी यूजर के लिए जो अपडेट है वो अभी रिलीज नहीं किया गया है। तो आप लोग देख पाओगे पायलट यूजर के लिए अपडेट है वो आया है। तो अगर आप लोग पायलट यूजर हो तो आपको एक से दो दिन का वेट करना है। एक से दो दिन के अंदर अपडेट है ना वो काफी टाइम यहाँ पर रिलीज किए जाएंगे दिन के अंदर, और इसका कोई भी नोटिफिकेशन है वो हमको नहीं मिलता है। तो जैसे अपडेट है वो मैक्सिमम यूजर के लिए यहाँ पर रिलीज किया जाएगा। तो इन्फॉर्मेशन और पोस्ट है वो मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा अपने Telegram चैनल के अंदर, तो ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लोगों को अपडेट है ना वहाँ पर जल्दी से जल्दी रिसीव करना है, इसका लिंक मिल जाएगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में। और वहीं बात कर लेते हैं नॉर्मल यूजर है ना उनके लिए अपडेट है वो कब तक यहाँ पर आएगा। तो उसके लिए आपको एक से दस दिन तक का यहाँ पर वेट करना है। एक वीक मतलब कि सात से दस दिन के अंदर ये जो अपडेट है वो कभी भी आ सकता है। आज आपको डेट मिलती है पाँच मई, तो आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है कम से कम इलेवन मई तक का। तो इलेवन मई के आसपास ये जो अपडेट है वो सभी यूजर हैं उनके लिए देखने को मिल जाएगा। अगर अपडेट है उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है वो नहीं आती है, बहुत बार होता है कुछ डिवाइस के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ जाती है अपडेट के अंदर, और पायलट यूजर को ओनली अपडेट मिलता है और उसके बाद में अपडेट आने के बाद में उस अपडेट को यहाँ पर कैंसिल कर दिया जाता है और नया अपडेट है ना वो फिर से यहाँ पर रिलीज किया जाता है। तो यही आप लोगों को इस अपडेट का चेंज लॉग प्लस फीचर और यही कुछ चेंजेस मिलते हैं जिसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर ऑलरेडी बता दिया है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप लोगों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना है। और जैसे ये अपडेट आएगा इन्फॉर्मेशन आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।